हेलो एब्रीबान, वाकेंची गेट यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत भागा थे रामक्रिश्न विशन विवेकानन दो विद्यामंदीर मालन के तरफ से एसिस्टन टीचर और क्लारिकल पोस्ट रिक्रूटमेंट 2023 का नोटिफिकेशन रिलीज हुए 5 अपरेल 2023 की देश से इसमें एलिजबिलिटी क्वालिफिकेशन क्या है, एज लिमीट क्या है, एक्जाम पैटर्न क्या है इस सब के बारे में हम बात करेंगे, इसलिए भीडियो को एन तक जरूर देखना तरफ से एसिस्टन टीचर और क्लारिकल पोस्ट रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आया है जिसमें एसिस्टन टीचर को क्वालिफिकेशन लगेगा एस पर वेस्ट बंगल स्कूल सर्विस कोमिशन और क्लारिकल पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन है एस पर वेस्ट बंगल स्कूल सर्विस कोमिशन Assistant Teacher Post के लिए Minimum Age Limited 21 years, Maximum Age Limited 40 years और Clarical Post के लिए Minimum Age Limited 18 years और Maximum Age Limited 40 years इसमें Age Relaxation Way Applicable है SC, SD Candidate के लिए 5 years, OBC Candidate के लिए 3 years अब इसमें Vacancy Details देख लेते हैं Assistant Teacher Post के लिए क्या-क्या Subject है और उसमें क्या Qualification लगेगा ओ देख लेते हैं English, SC Category में Post है इसमें जो भी Candidate ग्राजुएट की है, English में और B.A. की है वो इस पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हैं Pure Science में है OBC B Category जो Candidate Pure Science की है, Graduate और B.A. है, वो अपलाई कर सकते हैं Life Science में Unreserved Category में Post है जो Candidate ग्राजुएट की है, Bio Science में और B.A. की है, वो इस पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हैं Select Post के लिए, जो Candidate 10th Class की है और Computer का Knowledge है, वो इस पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हैं यह Unreserved Category में है इसमें Salary मिलेगा, एस पर West Bengali School Service Permission इसमें पहले Return Exam होगा Question होगा Objective Type का और इसमें Question Bengali में ही आएगा एपलाई करने के लिए आपको इसके Official Website पर जाना है जो की है www.rkmvb.m.alda.org.in अब Assistant Teacher पोस्ट के लिए, दो पार्ट में Question होगा Part 1 में 45 Marks है, Part 2 में 10 Marks टोटल Return Exam होगा 55 Marks का इसमें Qualifying Marks है 35 Clarical Post के लिए टोटल 60 Marks का Question होगा Part 1 में है 45 Question और Part 2 में है 15 Question इसमें Application Fee है Unreserved Category के लिए 500 रुपीज और Reserved Category के लिए 400 रुपीज Speed Post के जड़ यह मिल जाएगा Apply करने के लिए आपके इसके Official Website पर जाके Application Form का Print Out डाउनलोड करना होगा और जो भी Required Document से उसमें कुछ General Information भी बता दिये गए है और आप इसके Official Notification डाउनलोड करके उसे अच्छे से परके उसके बाद ही Apply करना तो जो Candidates इस Post के लिए अपलाई करना चाहते हो या इस Post के लिए Elisable हो वो जल से जल्द अपलाई करना इसको जो Official Notification है उसका Link हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्ष में दे दी है वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हो इसके Official Website का Link भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्ष में दे दी है वहाँ पे जाके आप देख सकते हो इस वीडियो को इन तक देखने के लिए धन्यवाद बेस्टूशिस